हलो फ्रेंज जागरंजोश.com के इस वीडियो में आप सब इगा स्वागत हैं मैं हूँ सयद सौबान आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आज के करेंट अफेर से क्या कुछ सवाल बना जा सकते हैं उनके सही जवाब क्या होंगे और साथी साथ उनसे रिलेटेड कुछ की इस वीडियो के एंड में आपको एक सवाल देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स मिले कर देना होगा तो चलिए शुरू करते हैं किस देश के पूर प्रधान मंतरी अनिरुद जगनात का 91 साल की उमर में 3 जून 2021 के दिन निधन हो गया इसका सही जवाब ऑप् और राजपती दोनों ही पदों पर कारे कर चुके हैं भारत और हिंदी के पती अपने खास लगाव के लिए पहचाने जाने वाले अनिरुद जगनात को प्रथम प्रभासी भारती समान से नवाज़ा गया था अनिरुद जगनात का जन्म 29 मार्श 1930 को मौरेशिस में हुआ थ से 2012 तक देश के राजपती रहे थे इससे पहले भीवे देश के प्रधरमंतरी रह चुके थे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरह सवाल है कि असम साहिते सभा के किस पूर्भा अध्यक्ष और प्रख्यात साहितिकार का नवासी की उम्र में निदन हो गया इसका सही जवाब ल अचमी नंदन बोरा का तीन जून को निदन हो गया उन्होंने साथ से अधिक किताबे लिखी हैं जिनमें अधिकाश उपन्यास और लगु कहानिया के संकलन हैं उनका पहला उपन्यास गंगा सिलोनेर पाकी का ग्यारा भाशाओं में अनुबाद हुआ था सातिसाथ उन्निस सो चैतर में इस पर फिल्म भी बनी साहेत अकाश का विचे था बोरा असम साहेत सभा के अध्यक्षु रह चुके थे उन्हें सरस्वती सम्माम और असम वैली लिट्रेरी अवार्ड से भी समानित किया क्या था इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक सूचना से पेज नजर आएगा अगर आप क्याटेगरी वाइस कर इंटरफेस पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी क्याटेगरी चूज कर सकते हैं जिसमें लेटिस्ट, नाशनल, इंटरनाशनल, स्पोर्ट्स, टेकनोलोजी और एकॉनमी जैसी क्याटे भारतिय खिलाडी को 197 करूर रुपे कमाई के साथ 59 नंबर पर रखा गया है उनको 59 नंबर पर राप्त हुआ है तो उसका सही जवाब है अप्शन दी विराट कोली तो भारतिक अपतान विराट कोली लगातार पांचवे साल फोब्स की सवधिक कमाई वाले 600 खिलाडियों में शामिल एक मात्र क्रिकेट खिलाडी है और पिछले साल 66 रैंक पर रहने वाले कोली इस बार साथ पाइदान की चलांग लगा कर 59 नंबर पर पहुँच चगे हैं और उनकी कमाई में करीब 32 करोड रुपे का इजाफा हुआ है कोली 2019 में 189 करोड की कमाई के साथ सवे इस्थान पर थे मेक्स्ट मार्शल आर्ट्स के दिगज खिलाडी कॉनर मैक्रिगर करीब 1517 करोड रुपे हैंने की 208 मिलियन ओलर्स की कमाई के साथ दुनिया के सरवाधिक कमाई करने वाले खिलाडी है बढ़ते हैं अगले सवाल किता सवाल है कि एशियाई विकास बैंक ने किस राज में सड़क के बुनियादी धाचे का उन्यान करने है तो केंद्र सरकार के साथ 25 लाग डॉलर की रिन सहायता के लिए एक समझोते पर हस्ताप्चर किये हैं इसका सही जवाब ऑप्शिन भी सि अगले सवाल है अमेरिकी अंत्रिक एजेंसी नाग डॉलर के साथ 25 लाग डॉलर लगबग 18.2-3 करूर रुपए की रिन सहायता के लिए एक समझोते पर हस्ताप्चर किये हैं एडीबी ने कहा कि यह समझोता पूर्वातर राज के महत्पूर्ण कर्जबुक रामीर चेत्रो और तीर्थ एवं परिटने स्थलों से संपर को बेटर बनाने में मदद करेगा बढ़ते हैं अगले सवाल पर सवाल है अमेरिकी अंतरिक एजनसी नासा ने गोशना की है कि वो किस ग्रह के लिए साल दोहजार अथाईज और साल दोहजार तीस तक के बीच में दो अभियान पेजेगा इसका सही जवाब आप्शने शुक्र करा तो अमेरिकी अंतरुष एजनसी नासा है उसने इगोशना करी कि शुक्र गहा के लिए 2028 से लेकर के 2030 के बीच में दो जो है ऐसे अभियान भेजेगा जो शुक्र पे जाएंगे ये मिशन बहुत खास होने वाले हैं इनके जर्ये नासा के वैग्यानिक शुक्र गहा के वायो मंडल और उसकी बू वैग्यानिक फिचेशताओं की जाच करेंगे इसके लिए नासा को 50-50 करोड डॉलर की फंडिंग भी मन्जूर कर ली गई है बढ़ते हैं अगले सवाल के तरफ सवाल है कि निम्न में से किस देश ने स्वच उर्जा नवचार को बढ़ावा देने हैं ये तू सदस्य देशों में इनक्यूबेटरों का एक नेटवर्ग बनाने के उद्देश से एक वैश्विक पहल मिशन इनोवेशन क्लीन टेक एक्सचेंज लॉंच किया है इसका सही जवाब भारत तो भारत ने स्वच उर्जा नवचार को बढ़ावा देने के लिए सदस्य देशों में इनक्यूबेटरों का एक नेटवर्ग बनाने के उद्देश से वैश्विक पहल जिसका नाम है मिशन इनोवेशन क्लीन टेक एक्सचेंज इसको लॉंच किया है स्वच उर्जा को दश्खों तक किफायती आगर्शक और सुलब बनाने के उद्देश से और पेरिस समझोते और शोदिशों ने उद्द सर्जन की दिशा में कारवाई को आगे बढ़ाने के उद्देश से ये मिशन शुरू किया गया है मरते हैं अगले सवाल पर सवाल है न्यूजिलेंड के किस बल्लेबाज ने लॉट्ज में अपने पदारपन टेस्ट मैच में सरवादिक स्कोर बनाने का पूर्व भारतिये कप्तान सौरफ गांगुली का 25 साथ का पुराना जो रिकॉर्ड था उसे तोड़ दिया है इसका सह जवाब डेवान कॉनवे तो न्यूजिलेंड के बल्लेबाज डेवान कॉनवे ने लॉट्ज में अपने पदारपन टेस्ट मैच में सरवादिक स्कोर बिनाने का पूर्व भारतिये बल्लेबाज जो 30 और गांगुली उनका 25 साथ को राना रिकॉर्ड थोड़ दिया है गां अब उनका ये रिकॉर्ड टूट चुका है डेवान कौन में ने रिकॉर्ड तोड़ दिया है अब वो सवाल जिसका जवाब हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछ आ अंतराष्ट्रिय बाल रक्ष्य दिवस नेमने में से किस दिन मनाया जाता है इसका सही जवाब ऑप् में मॉस्को में अंतराष्ट्री महिला लोगतंत्रिक संग की एक विशेश पैटक में लिया गया था एक जुन 1950 को विश्व के 51 देशों में अंतराष्ट्री बाल रच्चा जिवस पहली बार मनाया गया था इसका उदेश बच्चों के अधिकारों की रक्षा करने की और लो इंडिक्स 2020 और 21 में निम्न में से किस राज ने अपनी शियर शिस्थान को बरकरार रखा है आपकी ऑप्षिंस बिहार, पंजाब, जारकन जाफिर, केरण अपने जवाब आप कमेंट बॉक्स में लिकर बताएं, यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शियर करें अपने दोस्तों के साथ और अभी तक आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब भी करे और देखते रहे हैं जावरेंजोष.com